बौधिक आतंकवाद, यहां कक्षा में बच्चा जाता है, तो गा से गाए नहीं पढ़ाया जाता, गा से गधा पढ़ाया जाता है, जब भगर से इंग, राजगुरु और चंदर शेखर के बारे में, यहां बच्चा जाता है, यहां एके रामानुजन के बीए पास कोर्स में, थ्री हंड़र रमानाज में पढ़ाया जाता है, रावन की छींक से सीता पैदा हुई, रावन सीता का बाप था, रावन ने गर्बधारन किया, आठवे महीने में उसको घर से बाहर निकलने में शर्म आई, जब आठवे महीने में जोर से चींक आई, तो नाक से सीता मैया पैदा हुई, यह दिली इनिवर्स्टी के बीए पास कोर्स की बात कर रही हुई, और बात को विच्रा करते थे, और जब इन सब बातों के खिलाफ आवाज उठाई जाती है, तो क्या कहा जाता है, अठेक और फ्रीड़म अप एक्स्प्रेशन, हिंदू फ्रिंज, हिंदू एक्स्ट्रीमिस्ट एलिमेंस, लेकिन जिंदगी तो अपने दम पर ही जी जाती है, दूसरों के कंधों पर तो जनाजे ही उठा करते हैं, इसलिए ये जितना कोर्स में टियर था, आज चेंज हो चुका है, अंतमे मैं कहूंगी कि माक्सवादी जब विपक्ष में होते हैं, तब इनकी विचार धारा का आंकलन मत कीजिए, जब सत्ता में और पक्ष में आते है तब विचार धारा का आंकलन कीजिए, पूछिए उस T.J. Thomas से, उसका क्या कसूर था कि उसका दाहिना हाथ केरला में इसलिए कार दिया गया, क्योंकि उसने प्रेश्ट पूछ लिया था, प्रॉफिट मुहम्मद के ऊपर, उसकी पत्री ने कुछ वर्षों के बार, दस मार् जी से, कि उनकी दोनों टांगों को क्यों कार दिया गया था, क्योंकि वो माक्सवादी परिवार में पैदा हुए, अप राश्टवाद की और अग्रसर हो रहे थे, पूछो मास्टर जय किशन से, कि क्या उनका जुर्म था, कि आठमी और नौवी कक्षा के बच्चों के साम ने उनकी हत्या कर दी गई, क्यों, क्योंकि एक राश्टवादी विखती थे, राश्टवाद के पुरोधा थे, इसलिए थे, इसलिए इस मार्कसिस, वें देर इन ओपरिशिशन, डे टॉक अब फ्रीडम अप एक्स्प्रेशन, लेकिन जब ये सत्ता में आते हैं, वे कब, आप राइट टू स्पीश की बात करते हैं, ये राइट टू लाइफ ही खतम कर देते हैं, इसलिए ये हमें ना समझाएं कि लिबर्टी क्या है और प्रोग्रेसिवनेस क्या है, मैं यही कहूंगी, कि ये जो समय है, ये समय ऐसा है, कि एक तरफ वो ताकते हैं, जो देश विरो ताकते हैं, जो मेरे सामने बेठी हैं, और जिनको कहते हैं न सवा लाग से एक लड़ा हूं, तभी गोविन सिंग नाम कहला हूं, ये तने सशक्त हैं, मजबूत हैं, आगे बढ़ रहे हैं, दूसरी और ये लोग हैं, तो ना हम जुकेंगे, ना रुकेंगे, ना क्योंकि जो पत्तर चोट लगकर तूट जाता है, वह कंकड़ हो जाता है, और जो पत्तर उस चोट को सह जाता है, वह शंकड़ हो जाता है। हम जहां खड़े होंगे, जो हमारी सामर्थे होगी, हम चार लोगों के बीच में होंगे, हम स्टूर्ण्स के बीच में होंगे, प्रोफेसर्स के बीच में होंगे, गाह में होंगे, शेहर में होंगे, अपना अपना गिलहरी प्रयास जारी रखेंगे, अपने साथियों को आज मैंने सूरे से बस जरा यूही कहा आपके समराज्य में इतना अंधेरा क्यों रहा तम तमा के वो दहाड़ा मैं अकेला क्या करूं तुम बेफिक्रों के लिए मैं भला कब तक लड़ूं आकाश की आराधना के चक्रों में मत पड़ो संग्राम यह घंगोर है कुछ मैं क्यों आर्ड़ूं यूर्णा इन ङौर्णा लड़ूं पुम गजब ख़ार लड़ूं आर्ड़ूं यूर्णा और्ल